Hey guys, welcome back to my channel. Bihar की बहुत ही फेमस recipe चना दाल की कचरी की recipe शेयर करने जा रही हूँ। आप इसे टी टाइम भी बना सकते हैं, किसी गेस्ट के आने पर भी इसे बनाकर उनको खिला सकते हैं। सबसे पहले चने की दाल को आपको भिगो लेना है पाँच छः घंटे तक या ओवरनाइट। तो यहाँ पे मैंने दाल को भिगो लिया। भिगोने के बाद इसे मैंने दरदरा सा ग्राइंड किया है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है। अब इसमें कटा हुआ प्याज, दो प्याज, तीन हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ अदरक मैं डाल दूँगी। चिली फ्लेक्स आधा छोटा चम्मच, अजवाइन आधा छोटा चम्मच, कलौंजी आधा छोटा चम्मच से थोड़ा कम, काली मिर्च का पाउडर आधा छोटा चम्मच, हल्दी थोड़ी सी रंगत के लिए, काला नमक आधा छोटा चम्मच, सादा नमक आधा छोटा चम्मच, धनिया का पत्ता और इसमें और भी जैसे पत्ता गोभी वगैरह आप इसमें चाहें तो मिला सकते हैं। इसे मैंने मिला दिया। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा भूल गई, इसलिए अब मुझे याद आया तो मैंने इसमें चावल का आटा मिलाया है। इसे मिलाने से ये थोड़ा सा क्रिस्प बनेगा। तो इसे मिला करके इसे रखना नहीं है झटपट, क्योंकि नमक मिला दिया है तो नमक मिलाने से थोड़ा ये ज़्यादा गीला हो जाता है। तो फटाफट तेल पहले से गर्म कर लिया था। अब इसे मैं इस तरह से बांध के डाल रही हूँ। इसे बहुत ज़्यादा चिकना करके नहीं डालना है, थोड़ा बिखरा बिखरा सा इसके जो बॉल होते हैं बिखरे बिखरे से ही होते हैं। और इसे मैं डाल रही हूँ। तो बिखरा बिखरा सा जब होता है ये तो ज़्यादा मतलब वही बढ़िया होता है इसके लिए। इसे गोल गोल या ज़्यादा चिकना नहीं करना है, इसीलिए इसे दरदरा पीसा भी जाता है। तो एक तरफ से सिक जाने के बाद इसे मैं पलट दे रही हूँ और इसे मैं दो बार फ्राई करने वाली हूँ। तो अभी यहाँ पे सारा इस तरह से पलट दिया, दोनों साइड से इसे सेकने के बाद अभी आप देख सकते हैं। तो थोड़ी देर इस तरह से इसे फ्राई किया। फ्राई करने के बाद इसे मैं निकाल लूँगी। निकालने के बाद इसे थो, थोड़ी देर के लिए यानी पाँच सात मिनट के लिए आप बाहर रखें, फ्लेम को बंद कर दें या लो कर दें। और पाँच सात मिनट के बाद आप इसे हाथ में इस तरह से लें और इस तरह से हल्का सा इसे दबा दें हल्के हाथों से, ताकि ये थोड़ा सा क्रश हो जाए, यानी हल्का सा ये टूट सा जाए, लेकिन ज़्यादा ज़ोर से इसे प्रेस नहीं करना है, यानी ये पूरी तरह से नहीं तोड़ देना है, नहीं तो ये टूट ही जाएगा।
और इसे किसी टिश्यू पेपर पर निकालें तो ऑयल पूरी तरह से निकल जाएगा। उसके बाद फिर से इसे मैंने दोबारा फ्राई किया है। कढ़ाई अगर लोहे की हो, पतली हो तो आप लो टू मीडियम फ्लेम रखें। अगर एल्यूमिनियम की मोटे तले की कढ़ाई हो तो आप फ्लेम को मीडियम रख सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि दोबारा फ्राई करने के बाद ये इसका कलर जो है थोड़ा सा और चेंज हुआ है, ये और गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसे फिर निकाल रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, इतना ज़्यादा कि आप इसे इवनिंग के टाइम में, टी टाइम में बनाना आसान होता है, झटपट बन भी जाता है। अगर आपने दाल भिगो के रख ली है तो बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आप इसे बनाइए, खाइए, फिर कमेंट करके मुझे बताइए। अच्छा लगता है तो like, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।